हलो दोस्तों नमस्कार आप लोग का हैपी लाइब लोग में स्वागत है तो अभी मैं आया हूँ दर्या के किनारे जो समसान है यहां रहने की व्यवस्था बहुत ही अच्छी है आप लोग देख सकते हैं यहां पे मंदिर और कुछ बढ़े बहुत अच्छे अच्छे चीज ह हैं आप लोग देख सकते हैं कि इतना अच्छा न जा रहा है मैं अंदर जाके नहीं दिखा सकता क्योंकि गेड़ बंद है आप लोग देख सकते हैं और यहां पर सिवसंकत जी का मूर्ती लगा हुआ हुआ है आप लोग देख सकते हैं अंदर का नजारा कुछ इस तरह से हैं आप लोग देखिए तो दोस्तों आप लोग देख सकते हैं यहां पर कुछ लाचे जल रही हैं आप लोग देख सकते हैं तो यह यहां का बहुत थी अच्छा लोकेशन है दरिया के किनारे जो की बहुत अच्छा निर्मार किया गया है घरों का आप लोग देख सकते हैं कितनी अच्छी तरीके से इनका रचनात्मक धंग से बनाया गया है तो चलते हैं और आगे आप लोग को दिखाते हैं आप यह नीचे उतर रहे हैं देख सकते हैं यह नीचे उतर रहे हैं देख सकते हैं यह नीचे और पार देख से रहे हैं यह नीचे से एनका तर रहे हैं यह नीचे बनाया है यह भी व्याओ बच्पष रहाइन झाल झाल तो अभी हम उस पार जाने वाले हैं आप कुछ देख सकते हैं आपर पान का बहाद थोला थोला है तो मैं इसकी पार का रुग देखा है झाल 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 तो हम यहां से निकलाएं है तो फोड़ा सा पानी था इसमें हलकर आना पड़ा हमको अब देख सकते हैं बाहर का नजा रहा है सकते हैं तरो यह दो दो में जो दो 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 झाल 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 ठाल हुआ झाल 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 तो अब भी हम उस पार जाने वाले हैं तो देख सकते हैं पर बहुत बहुत पार करेंगे हम यहां से निकल आए हैं यह थोड़ा सा पान ही था इसने हलका आना पड़ा हमको झाल करेंगे सकते हैं कर दो कर दो कर दो